पिछले दिनों सुप्रीम कोर्ट के सामने ये सवाल आया कि क्या वो फेरी वाले या हॉकर्स जो कहीं पर अपना सामान बेचते हैं, वो रात को भी उसी जगह पर सामान रख सकते हैं या नहीं रख सकते हैं। ये मामला Sarojini Nagar Market से संबंधित था। वहाँ पर एक होकर जो जिसका नाम नाम मोहनलाल है, उसने Delhi High court में पहले केस किया था और ये कहा था कि उसे जो है, जहाँ पर वो अपना जो सामान बेचता है, वहीं पर उसको रात को भी सामान रखे जाने की इजाज़त दी जाए। Delhi High court ने मना कर दिया था, फिर वो सुप्रीम कोर्ट पहुँचा और सुप्रीम कोर्ट में भी उसकी यही बात थी कि उसको रात भर जहाँ पर वो सामान बेचता है, रात में भी वहीं पर सामान रखे जाने की इजाज़त उसे मिले। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ऐसा करने नहीं दिया जा सकता क्योंकि जिस तरह की पॉलिसी वहाँ के लिए होगी, उसी को उस होकर को जो है फॉलो करना पड़ेगा। ये मामला एनडीएमसी के खिलाफ था और इसमें जो है जो मोहनलाल था, जो फेरी वाला था, उसको जो रियायत वो चाहता था वो नहीं मिली। इस तरह के बहुत से पहले के भी केस हैं, जैसे सोधन लाल का एक केस है, बड़ा महत्वपूर्ण केस है। उसी के चलते जो है आप देखते होंगे कि दिल्ली में जो वीकली बाजार लगते हैं, पहले भी लगते थे, लेकिन उसके बाद वो रोक उन पर रोक लगाई गई थी। फिर सोधन जो सोधन सिंह जो है सुप्रीम कोर्ट पहुँचे आर्टिकल 32 में और उन्हें ये बेनिफिट मिला। उस समय सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो right to carry on trade business या प्रोफेशन है, उसको जो है दूसरे लोगों के जो राइट्स है, राइट टू मूवमेंट वगैरह है, ताकि जो गली या जो मार्केट है वो ऑब्स्ट्रक्ट ना हो, उसके साथ बैलेंस करते हुए देखना पड़ेगा और उन्हें सप्ताह में एक दिन मार्केट लगाने का किसी पर्टिकुलर जगह पर इजाज़त दी जा सकती है और वो पुलिस के द्वारा दी जाती है। अब उसी में ये एक तरह से उस तरह के जो राइट्स थे उसको एक कदम आगे ले जाने की कोशिश थी कि भाई पब्लिक प्लेस पर आप हॉकिंग तो करते हैं, आप सामान बेचते हैं, लेकिन अब वो सामान हर रोज़ आप उठा करके लेके जाएँ और फिर वापस लाएँ, तो उससे अच्छा कोर्ट इस तरह का एक उनको रियायत रियायत दे दे कि वो सामान रात को भी वहाँ रहे। हालाँकि बहुत से लोग रात को जो रेहड़ी होती हैं या जो सामान होता है वो वहीं पर छोड़ते हैं, बांध करके रख देते हैं, लेकिन जो पॉलिसी है उसी उसके हिसाब से, कानून जो है उसके हिसाब से ये सही नहीं है और सुप्रीम कोर्ट में मोहनलाल को इस मामले में कोई रियायत नहीं मिली। नमस्कार, धन्यवाद।